Hello friends, welcome back to my channel. जैसा कि अभी चल रहा है त्योहारों का सीज़न, तो इस मौके पे मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक मीठी मीठी रेसिपी जो कि है हम सबका फेवरेट kalakand. मुझे लगता है ऐसा कोई नहीं होगा जिसे kalakand नहीं पसंद आते होंगे, और साथ ही साथ जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उन्हें भी खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये हल्का मीठा होता है। ये kalakand जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ उसकी खासियत ये है कि ये सिर्फ 2 Ingredients से बन जाता है और खाने में इतना tasty कि पूछो ही मत। मार्केट से आप जो kalakand लाते हैं वो भी इसके सामने फेल है, ये इसका टेस्ट इतना tasty बनकर आता है। तो चलिए kalakand बनाना स्टार्ट करें। और अगर आपको ये मेरी kalakand की रेसिपी अच्छी लगे तो इस रेसिपी को भर भर कर लाइक दीजिए। यहाँ पे मैं 2 लीटर काउ मिल्क ले रही हूँ। ये मैंने पैकेट वाला दूध लिया, आप चाहें तो घर का जो दूध होता है उससे भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने 1.5 लीटर दूध उबलने के लिए रखा है और हाफ लीटर दूध मैं बचा कर रखी हूँ, उसका यूज मैं आगे बताऊँगी। दूध को आप मीडियम फ्लेम पे उबाल लें, बीच बीच में इस तरह से चलाते रहें और जैसे ही उबाल आ जाए तो आप गैस को ऑफ कर दें। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी दूध में उबाल आ चुकी है, तो मैं यहाँ पे फ्लेम को करती हूँ ऑफ। यहाँ पे मैं दूध को फाड़ने के लिए 2 नींबू का रस निचोड़ कर ली हूँ और अब इसमें आधा कप पानी डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे वाइट विनेगर से भी दूध को फाड़ सकते हैं। अब इस नींबू के रस को थोड़ा थोड़ा करके दूध में डालें और बीच बीच में चलाकर देखते रहें आपका दूध सही से फटा है या नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध तो फटा है लेकिन बिल्कुल छेना अलग और पानी अलग नहीं हुआ है, इसीलिए मैं इसमें 3 से 4 चम्मच और नींबू का रस डाल रही हूँ, क्योंकि हमें चाहिए ये छेना बिल्कुल अलग और पानी अलग, बिल्कुल परफेक्ट पनीर बनना चाहिए, तभी उससे kalakand बिल्कुल अच्छा बनेंगे। चलिए, तो अब आप देख सकते हैं कि अब ये दूध बिल्कुल फट चुका है, पनीर अलग और पानी अलग बिल्कुल हो चुका है। ये आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल ग्रीन ग्रीन अलग निकल चुका है और ये छेना भी बिल्कुल अलग। तो इसे अब छान लेंगे। इसे आप छानने के लिए कोई भी पतला कपड़ा, हैंकी या पतला चुन्नी का मदद ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक हैंकी की मदद से इसे छान रही हूँ। तो इस तरह से आप छेने को छान लें और इसे हल्का सा प्रेस कर सारा पानी निकाल लें। तो इसे बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा पानी डालकर इस तरह से चला चला कर धो लें ताकि इसमें बिल्कुल भी खट्टापन नहीं रहे। इधर मैं जो हाफ लीटर दूध बचा कर रखी थी उसे बॉईल कर लूँगी।
बीच बीच में दूध को इस तरह से चला लें और जितनी देर में ये दूध गर्म होती है उसी बीच हम अपने छेने को मैश कर लेंगे। इस तरह से एक थाली पे आप डाल लें सारे छेने को और इसे अच्छी तरह से मैश कर लें। आप मैश करने के लिए किसी फोक, कोई पोटैटो मैशर या कोई भी स्पैचुला का मदद ले सकते हैं। इस तरह से इसे दबा दबा कर प्रेस करते हुए इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लें। आप चाहें तो kalakand को पनीर से भी बना सकते हैं, लेकिन वो स्वाद नहीं आता है जो कि घर पे छेने फाड़ कर बनाने से आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से मैश हो चुका है। kalakand दानेदार होता है, इसीलिए आप इस स्टेज में इसे छोड़ दें। इधर मैं दूध को भी चेक कर लेती हूँ। ये दूध को आपको तब तक उबालना है जब तक ये हाफ ना हो जाए या थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए। तो अभी मैं इसमें चीनी ऐड कर देती हूँ। यहाँ पे मैं 3/4 कप चीनी ले रही हूँ। ये छोटा सा कप है जिससे हम चाय पीते हैं, उसी कप से मैं 3/4 चीनी ले रही हूँ, क्योंकि kalakand हल्का मीठा होता है, इसीलिए आप इसमें ज़्यादा चीनी नहीं डालें। ज़्यादा मीठा हो जाने पे kalakand का वो स्वाद नहीं रहता जो कि मार्केट वाले kalakand का होता है। यहाँ पे इसे चलाते हुए मिक्स कर लें। अब आप देख सकते हैं कि दूध की क्वांटिटी बिल्कुल हाफ हो चुकी है और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो चुका है। तो यहाँ पे अब मैश किया हुआ छेना डाल दें। इसे आप छेना या पनीर कुछ भी बोल सकते हैं। अब इसे चलाते हुए दूध के साथ मिक्स कर लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध और छेना दोनों बिल्कुल अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स हो चुका है। अब इसे मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट के लिए और पकाएं। इसे डायरेक्ट उसी बर्तन में डालें जिस बर्तन में आपको kalakand को जमाना है। यहाँ पे मैंने केक टिन लिया है, आप चाहें तो कोई भी रेक्टेंगल टाइप का बर्तन ले सकते हैं। इसे इस तरह से थोड़ा चला लें, थोड़ा प्रेस करते हुए इसे इक्वल कर लें। अब इसके ऊपर से मैं थोड़ा पिस्ता और बादाम काट कर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे नहीं भी डाल सकते हैं। अब इसे 4-5 घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दें ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो जाए। फिर हम इसे काटेंगे। 4-5 घंटे हो चुके हैं और ये बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो चुका है। तो अब हम इसे काट लेंगे। इस तरह से चाकू की हेल्प से काट लें। तो यहाँ पे soft and tasty kalakand बिल्कुल रेडी है। ये kalakand इतना सॉफ्ट बना है कि मुंह में यूं ही घुल जाएगा। आपको मैं एक kalakand तोड़कर दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए, ये कितना सॉफ्ट है, अब बिल्कुल दानेदार मार्केट जैसा है। अभी राखी आने वाली है, तो चलिए हम अपनी मिठाई को राखी से डेकोरेट करते हैं।
आप इस kalakand को एक बार ट्राई करें और अपने भाई को अपने हाथों से बने हुए मिठाई से राखी बांधें। kalakand का मतलब ही होता है बिल्कुल सॉफ्ट मिठाई। यही एक ऐसी मिठाई है जो कि सिर्फ दूध और चीनी से बनती है। इसमें कोई भी मिलावट नहीं होती, जैसे कॉर्नफ्लोर या मैदा कुछ भी नहीं मिलाते हैं। इसीलिए आप इस मिठाई को आराम से किसी भी व्रत में खा सकते हैं। और आप इसे फ्रिज में 10 से 15 दिन तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगा, बिल्कुल जैसा अभी सॉफ्ट है वैसा ही सॉफ्ट का सॉफ्ट रहेगा। तो चलिए अब मैं चलती हूँ और मिलती हूँ कोई इसी तरह से नए रेसिपी के साथ। तब तक आप मेरी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक लिख कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.